स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी कर रहे हैं कि ह्यूमन का evolution कैसे हुआ। हम लोग मतलब होमो सेपियंस सेपियंस की ओरिजिन एप से हुई है। एप है चिंपैंजी, गोरिल्ला, औरंगुटैन, ये सब एप में आते हैं। एप और ह्यूमन का थ्री और सिक्स क्रोमोसोम्स की क्रोमोसोम बैंडिंग बिल्कुल एक जैसी है। आप इधर देखें, ये एप हैं। एप से ये ब्रांच एप में है और ये गोरिल्ला और अदर एप्स को जा रही है। इसी एप से एक ब्रांच निकलती है जिसका नाम है Dryopithecus. ये Dryopithecus हमारी तरह नहीं था, एप की तरह था, ये एप लाइक था। लेकिन इसी से आगे चलकर Ramapithecus आया। Ramapithecus ये ह्यूमन लाइक थे, Ramapithecus ह्यूमन लाइक था। ये हो गया ह्यूमन लाइक। Ramapithecus से आगे चलकर ऑस्ट्रेलो, Australopithecus की ओरिजिन हुई। Australopithecus को ट्वैंग बेबी भी कहते हैं और ये ईस्ट Africa ग्रासलैंड में, ईस्ट Africa ग्रासलैंड में रहते थे। इन्हें हम ट्वांग बेबी भी कहते हैं। Australopithecus से आगे चलकर होमो हैबिलिस, होमो हैबिलिस की ओरिजिन हुई। ये दोनों फ्रूट खाते थे, वैसे तो मतलब Australopithecus और होमो हैबिलिस ये फ्रूट ईटर थे, ये फल खाते थे, है ना, दोनों। होमो हैबिलिस, ये होमो हैबिलिस के साथ इजिप्ट और तंजानिया से भी बहुत से fossils मिले हैं। ह्यूमन के fossils चाइना से मिले, ह्यूमन के फॉसिल्स जर्मनी से मिले, Human Evolution के fossils China, Germany, Ethiopia, Tanzania से मिले। स्टूडेंट्स, ये देखिए एप से जो ब्रांच निकली है नहीं, उसका नाम क्या था? Dryopithecus. इसी से आगे चल के बना Ramapithecus, इसी से आगे चल के बना Australopithecus, इसी से आगे चल के बना होमो हैबिलिस, और होमो हैबिलिस से आगे चल के आ गए होमो इरेक्टस। यहाँ से शुरुआत हो गई होमो इरेक्टस की। तो सबसे पहले आया होमो इरेक्टस इरेक्टस, जिसको हम जावा मैन कहते हैं। इनका फेस प्रोग्नेथस था, इनका फेस प्रोग्नेथस था। होमो इरेक्टस से फिर आया Peking man, Peking man, Homo erectus pekinensis, Peking man आया, इनसे आया पैकिंग मैन। और पैकिंग मैन से फिर ओरिजिन हुई। देखिए ये दोनों होमो इरेक्टस हैं, ये दोनों कैसे हैं? इरेक्टस में हैं। इरेक्टस कहते हैं जो सीधे खड़े होकर चलने लगे। पैकिंग से ओरिजिन हुई निएंडरथल की, है ना, नी एंडरथल, इन्हें हमने कहा होमो सेपियंस निएंडरथलेंसिस, निएंडरथल की हुई, ठीक है, क्या नाम है इनका? निएंडरथल, ठीक है, इनकी ओरिजिन हुई। निएंडरथल से इसका नाम है होमो सेपियंस निएंडरथलेंसिस। निएंडरथल केव में रहते थे, ट्रेडिशन को अपनाते थे, अपने मुर्दों को, डेड बॉडीज़ को ज़मीन के अंदर दबा दिया करते थे। होमो सेपियंस निएंडरथलेंसिस की क्रेनियल कैपेसिटी 1450 सीसी थी। और इनसे आगे चल के बना Cro Magnon man, Cro Magnon man, Cro Magnon man, Homo sapiens fossilis, Homo sapiens fossilis. और क्रोमैग्नन से बना फिर होमो सेपियंस सेपियंस। इस दो बार सेपियंस लिखेंगे हम इसमें, होमो सेपियंस सेपियंस, और अलग अलग अंडरलाइन करते हैं हम इसको, होमो सेपियंस सेपियंस। होमो सेपियंस में हम लोग आते हैं। होमो सेपियंस की ओरिजिन Africa में हुई। होमो सेपियंस निएंडरथल एंसिस कहाँ रहते थे, ये neet में क्वेश्चन आता है। तो ये ईस्ट सेंट्रल Asia में रहते थे, ईस्ट सेंट्रल Asia में रहते थे। होमो सेपियंस की ओरिजिन Africa में आइस एज में हुई थी। एक बार मैं रिवाइज करूं, देखिए एप से हम निकले हैं, मंकी से नहीं। हाँ? हम भी प्राइमेट हैं, एप भी प्राइमेट हैं, मंकी भी प्राइमेट हैं, लेकिन हम एप से निकले। एप से एक लेटरल ब्रांच निकली और उसका कॉमन, उस कॉमन पॉइंट पे जंक्शन पर ट्रांजिशन जोन में Dryopithecus था। ये एप लाइक था, लेकिन इसके कुछ कैरेक्टर ह्यूमन की तरह ह्यूमन की ओर जाने लगे और इनसे बना Ramapithecus. Ramapithecus से Australopithecus, फिर होमो हेबिलिस, फिर होमो हेबिलिस से Homo erectus erectus Java man, फिर होमो इरेक्टस पैकिनेंसिस पैकिंग मैन। ये दोनों इरेक्टस थे, प्री हिस्टोरिक थे। इसके बाद आए मॉडर्न ह्यूमन एंसेस्टर, तो उसमें है नीएंडरथल, जिनको हम कहते हैं होमो सेपियंस नीएंडरथल एंसिस, और फिर इससे बना होमो सेपियंस फॉसिलिस, जिसे कहते हैं क्रोमैग्नन मैन, और फिर इनसे ओरिजिन हुई हमारी Homo sapiens sapiens. Dear students, baby chimpanzee जो है ना, बेबी चिंपैंजी मतलब चिंपैंजी का बच्चा, बेबी चिंपैंजी की जो स्कल है ना, बेबी चिंपैंजी की जो स्कल है वो ह्यूमन स्कल की तरह है। ये क्वेश्चन आता है, बेबी चिंपैंजी की स्कल किस तरह से है? ये होमो सेपियंस की, होमो सेपियंस सेपियंस की तरह है, याद रखना। फिर से रिवाइज करूँ, बेबी चिंपैंजी की स्कल कैसी है? होमो सेपियंस की तरह है, होमो सेपियंस सेपियंस की तरह है। neet स्कॉलर्स के लिए और क्लास ट्वेल्थ के बायोलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है। Human Evolution का सब टॉपिक है human evolutionary character. Human evolutionary character. Students, हमारी ओरिजिन या हमारा evolution एप से हुआ है।
एप को हिंदी में कपी कहते हैं। देखिए, मंकी अलग है, एप अलग है। एप में चिंपैंजी आते हैं, गोरिल्ला आता है। एप में कौन आता है? Chimpanzee, gorilla. तो आज मैं डिस्कस करूंगा ह्यूमन evolutionary करेक्टर। वो कौन से करेक्टर हैं जब ह्यूमन का evolution हुआ तब वो डेवलप हुए। स्टूडेंट्स, हम लोग का फेस आर्थोग्नेथस है, जबकि एप का फेस प्रोग्नेथस होता है। एप का फेस कैसा है? प्रोग्नेथस। हमारा फेस कैसा है? आर्थोग्नेथस। आर्थोग्नेथस में चिन है, उभरी हुई नाक है, हल्की आईब्रो है। प्रोग्नेथस में फोरहेड तिरछा होता है, जॉ आगे होता है और नोज़ पीछे होती है और उसमें चिन नहीं होता है। मैं आपको एक डायग्राम बना के शो कर रहा हूँ। देखिए, प्रोग्नेथस, ये जो फेस बना रहा हूँ मैं, ये है प्रोग्नेथस का। ये फेस हो गया प्रोग्नेथस। इसमें आप देखें तो ये जॉ है और ये नॉस्ट्रिल है। इसमें चिन एब्सेंट है, तो यहाँ पे चिन नहीं है, चिन एब्सेंट। इनमें नेक डेवलप नहीं होती है, बहुत छोटी सी नेक होती है। तो इस फेस को हम कहेंगे प्रोग्नेथस। ये प्रोग्नेथस फेस है। हमारी ओरिजिन इस प्रोग्नेथस वाले एंसेस्टर से ही हुई है और इस एंसेस्टर को हम एप की एक ब्रांच मानते हैं जिसका नाम है Ramapithecus, और Ramapithecus से बना Australopithecus. ऑर्थोग्नेथस देखिए, ये फेस ऑर्थोग्नेथस है।
ये फेस कैसा है? ऑर्थोग्नेथस। ऑर्थोग्नेथस में देखिए, ऑर्थोग्नेथस में प्रोट्रूटेड नोज है, protruded nose, chin present, upper lip, और अपर लिप में अगर हम देखें तो हमारा अपर लिप इस तरह से होता है। देखिए अपर लिप में ऊपर एक फ्रो पाई जाती है। देखिए अपर लिप में फ्रो है, यह है ना अपर लिप, बीच में देखिए एक छोटी सी क्या है खांच टाइप की है, फ्रो है अपर लिप में। तो ये फेस हो गया ऑर्थोग्नेथस। ये फेस कैसा है? ऑर्थोग्नेथस है, इसमें चिन है, है ना, प्रोट्रूटेड नोज है, फोरहेड डेवलप है, इसमें फोरहेड है, ठीक है, नेक डेवलप है। यह है ऑर्थोग्नेथस और यह वाला था प्रोग्नेथस। प्रोग्नेथस से ऑर्थोग्नेथस की ओरिजिन हुई। स्टूडेंट्स जरा नोट करें आप, ह्यूमन के evolutionary करेक्टर, ह्यूमन के evolutionary करेक्टर, तो पहला करेक्टर तो यही नोट करें कि फेस प्रोग्नेथस से ऑर्थोग्नेथस हुआ, मतलब फेस में चिन डेवलप हुई, नाक उभरी भी हो गई, प्रोट्रूटेड नोज, माथा बना, फोरहेड बना। हमारा जो अपर लिप होता है, ये होंठ जो ऊपर का होता है, इस होंठ के अपर लिप वाले होंठ में एक बीच में खांच होती है, एक फरो होती है, जो कि प्रोग्नेथस के फेस में नहीं होती। तो हम लोग में अपर लिप में एक फ्रो है। जब एम्ब्रियोनिक पीरियड होता है तो हमारे होंठ ऊपर के दो होते हैं और वो एम्ब्रियोनिक पीरियड के समय आपस में जुड़ जाते हैं, तो जहाँ पे ज्वाइंट करते हैं वहाँ पे एक फ्रो बन जाती है। हमारे जॉ, जॉ हमारा सेमी सर्कुलर हो जाता है, जबकि एप में यू शेप होता है। हमारा जॉ कैसा है ये देखिए, सेमी सर्कुलर, अर्धचंद्राकार है। कैनाइन और इंसाइजर, कैनाइन और इंसाइजर टीथ बराबर साइज हो जाते हैं, मतलब कैनाइन और इंसाइजर जो दूसरे दांत हैं उनके बराबर साइज में रहते हैं। स्टूडेंट्स, नाक कैसी है? उभरी हुई। और ये ध्यान रखना, नाक भी ऐसी जगह है कि अगर हम गिर जाएं किसी भी एंगल से, नाक पे चोट नहीं लगती।
आप गिर के देखिए, नाक पे चोट नहीं लगती है ना। अच्छा, हमारी आईज सामने की तरफ आ गई और हमारा विज़न स्टीरियोस्कोपिक हो गया। ह्यूमन का विज़न कैसा होता है? ह्यूमन का विज़न स्टीरियोस्कोपिक होता है, स्टीरियोस्कोपिक विज़न है, मतलब हम डिस्टेंस का भी अंदाज़ा लगा लेते हैं और हम थ्री डी देखते हैं, थ्री डायमेंशनल देखते हैं। आईब्रो हल्की है, फोरहेड डेवलप हो गया। ये फोरहेड देखिए, फोरहेड हमारा चौड़ा होता है और इस बात को शो करता है कि हमारा ब्रेन सेरिब्रल हेमिस्फीयर काफ़ी डेवलप है, क्योंकि जितना सेरिब्रल हेमिस्फीयर डेवलप होता है माथा उतना ही चौड़ा होता है। माथा अगर चौड़ा है तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास ब्रेन है, अब उसको हम यूज़ करें या ना करें। ठीक, देखिए माथा अगर ये चार उंगली से ज़्यादा चौड़ा है, चार उंगली का चौड़ा है, इट मीन्स आप पे अच्छा वाला ब्रेन है। माथा इसलिए डेवलप हुआ क्योंकि सेरिब्रल हेमिस्फीयर डेवलप हो गया। फोरामेन मैग्नम नीचे की ओर खिसक गया, यहाँ पे फोरामेन मैग्नम होता है हेड में, वो नीचे की तरफ आ गया। वर्टिब्रल कॉलम में लंबर कर्व बना। वर्टिब्रल कॉलम में, वर्टिब्रल कॉलम समझते हैं ना, रीढ़ की हड्डी, उसमें लंबर कर्व बना। ठीक है, देखिए वर्टिब्रल कॉलम में लंबर कर्व बना, लंबर ये पेट वाला हिस्सा, ठीक है, और थोरेसिक कर्व बना, सर्वाइकल कर्व बना, ठीक है। तो जो वर्टिब्रल कॉलम है उसमें कर्व बन गए, C U R V curve बने। नेक्स्ट पॉइंट है हेयर। हेयर की संख्या कम हो गई और हमारी बॉडी के कुछ ही पार्ट में हेयर सीमित रह गए। Hair restricted in a some part of the body. Next point, हमारा जो हाथ है इसमें थंब और फिंगर के बीच में राइट एंगल बन गया, right angle between the thumb and finger, जिससे ग्रेस्पिंग पावर बढ़ गई। ये देखिए हमारा थंब है और ये फिंगर है, है ना, राइट एंगल पर है, जिससे ग्रेस्पिंग पावर हमारी बढ़ गई। नेक्स्ट पॉइंट, हमारा जो हाथ होता है, ये हाथ का जो फाइन हेयर है ये बाहर की तरफ को आ गया, अगर अंदर की तरफ है तो फिर वो ह्यूमन नहीं है। हमारे बाल बाहर की तरफ हैं, है ना, बाल बाहर की तरफ हैं। नेक्स्ट पॉइंट, टो। टो फुट की फिंगर के पैरेलल हो गया और फुट की डिजिट के पास आ गया और टो का मूवमेंट कम होता है, टो में मूवमेंट कम होता है। बाईपीडल मूवमेंट शुरू हुआ, ह्यूमन में बाईपीडल मूवमेंट शुरू हो गया, मतलब दो पैरों पे ये चलने लगे, दो पैरों पे सीधे खड़े होकर चलने लगे, bipedal movement. Erect posture, erect posture means सीधे हो गए, सीधे खड़े होकर चलने लगे। हाथ, हैंड, हाथ पैर की तुलना में छोटे हो गए ना, हैंड लेग के कंपैरिजन में छोटे हो गए। एप्स के हाथ लंबे होते हैं, पैर छोटे होते हैं, हमारे हाथ छोटे होते हैं, पैर लंबे होते हैं। Next, pelvic girdle basin shape हो गई, हमारी पेल्विक गर्डिल बेसिन शेप है। पेल्विक गर्डिल कैसी है? बेसिन शेप है। हम आसानी से नीचे बैठ सकते हैं, है ना, जैसे हम फर्श पे बैठ जाते हैं तो इसलिए बैठ जाते हैं क्योंकि हमारी पेल्विक गर्डिल बेसिन शेप है, और बेसिन शेप के होने की वजह से हमारी रनिंग कैपेसिटी भी बढ़ गई। Next point, menstrual cycle women में, मेंस्ट्रुअल साइकिल वोमेन में 28 डेज की हो गई, MC 28 days. Next, human monogamous हो गया, मतलब एक मैरिज करता है। ह्यूमन मोनोगैमस हो गया, केवल एक मैरिज करता है, मोनोगैमस। जबकि एप पॉलीगैमस थे, लेकिन ह्यूमन कैसा है? मोनोगैमस है, केवल एक मैरिज करता है। नेक्स्ट, गेस्टेशन पीरियड 280 डेज या 9 मंथ का हो गया। चाइल्डहुड स्टेज, जिसे हम कहते हैं इन्फेंट स्टेज, इन्फेंट्स या चाइल्डहुड स्टेज लंबी हो गई, चाइल्डहुड स्टेज लंबी हो गई। ह्यूमन के ब्रेन में इमोशनल सेंटर डेवलप हो गया। हम अपने फेस से इमोशन शो कर सकते हैं कि हम दुख में हैं, सुख में हैं, खुश हैं, है ना, शो कर सकते हैं। और आइज़ के द्वारा कम्युनिकेशन भी कर लेते हैं हम, हमारा आइज़ के द्वारा स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन होता है। आँख की का हल्का इशारा बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है, है ना, करके देखिएगा। तो आइज़ के द्वारा कम्युनिकेशन भी स्ट्रांग हो गया। ब्रेन में मेमोरी सेंटर वेल डेवलप्ड हो गया। रीजनिंग, प्लानिंग, लर्निंग, ये सेंटर भी डेवलप हो गए।
ह्यूमन में रीजनिंग, प्लानिंग, लर्निंग और लैंग्वेज के एरिया डेवलप हो गए। हम लोग सिलेबिक लैंग्वेज यूज़ करते हैं। सिलेबिक लैंग्वेज का मतलब होता है जो हम बोलते हैं उसे लिख सकते हैं, तो हम लोग सिलेबिक लैंग्वेज यूज़ करने लगे। फैमिली बना के रहने लगे। पहले लोग फैमिली नहीं बनाते थे, हम लोग फैमिली में रहते हैं, ये फादर हैं, ये मदर हैं, ये अंकल हैं, दैट्स ऑल। तो फैमिली बना के रहने लगे, सिविलाइज्ड हो गए, सिविलाइज्ड हो गए, ठीक है। ह्यूमन ओमनीवोरस है। ह्यूमन कैसा है? ओमनीवोरस है। ह्यूमन ओमनीवोरस है। हम स्टडी कर रहे थे ह्यूमन के evolutionary कैरेक्टर, ठीक है। ह्यूमन कैसा है? ओमनीवोरस। ओमनीवोरस उसे कहते हैं जो सब कुछ खा सकते हैं, है ना। मतलब हम इकोसिस्टम के सभी ट्रॉफिक लेवल के ऑर्गेनिज्म को खा सकते हैं। आम भाषा में कह सकते हैं कि हर्बीवोर भी हैं और कार्निवोर भी हैं, दोनों हैं, इसलिए हम उसे कहते हैं omnivore. Human throughout year breed कर सकता है, throughout year, throughout year breed कर सकता है। ये थे ह्यूमन के evolutionary कैरेक्टर। नेक्स्ट, अब हम प्री हिस्टोरिक मैन और मॉडर्न मैन के कैरेक्टर को स्टडी करेंगे। देखिए, एप और हमारा, मतलब एप और ह्यूमन का थ्री और सिक्स क्रोमोसोम्स का बैंडिंग पैटर्न सेम है। मतलब एप, ए पी ई एप, जिसमें चिंपैंजी आते हैं, और ह्यूमन के क्रोमोसोम नंबर थ्री और सिक्स का क्रोमोसोम बैंडिंग पैटर्न सेम है। एप्स की ब्रांच से Dryopithecus और Ramapithecus की ओरिजिन हुई। ड्रापा, ड्रामा, Ramapithecus और Dryopithecus दो की ओरिजिन हुई। Dryopithecus, D R Y O P I T H E C U S, Dryopithecus, Dryopithecus ape like था, Dryopithecus एप लाइक था, जबकि Ramapithecus ह्यूमन के एंसेस्टर की तरह था। देखिए, जहाँ से एप से एक नई ब्रांच निकली है होमिनिड के लिए, ह्यूमन के लिए, तो वहाँ पे कौन है? Dryopethicus और Ramapithecus. D R Y O P I T H E C U S. Dryopithecus को प्रोकॉन्सल भी कहते हैं, प्रोकॉन्सल। तो Dryopethicus और Ramapithecus डेवलप हुए। Dryopethicus को क्या कहते हैं? प्रोकॉन्सल। तो प्रोकॉन्सल या Dryopethicus एप की तरह था और Ramapithecus ह्यूमन के एंसेस्टर की तरह था। Ramapithecus आज से 1.3 या 1.4 करोड़ ईयर्स पहले इवॉल्व हुए थे। 1.3 से 1.4 करोड़ ईयर पहले आ गए थे Ramapithecus. और Ramapithecus से फिर ओरिजिन हुई Australopithecus की। Australopithecus को ट्वैंग बेबी भी कहते हैं, Australopithecus को ट्वांग बेबी भी कहते हैं। Australopithecus के कद छोटे होते थे, इनकी क्रेनियल कैपेसिटी भी है ना, इनकी क्रेनियल कैपेसिटी भी लगभग 600 सीसी थी। Australopithecus की क्रेनियल कैपेसिटी कितनी थी? लगभग 600। क्रेनियल कैपेसिटी कहते हैं ब्रेन को, क्रेनियल कैपेसिटी कहते हैं ब्रेन को। Australopithecus को ट्वांग बेबी भी कहते हैं, ट्वांग बेबी भी कहा जाता है। Australopithecus ओमनीवोरस थे, लेकिन ये फ्रूट खाते थे। Australopithecus फ्रूट खाते थे। ये ईस्ट अफ्रीकन ग्रासलैंड में रहते थे, ईस्ट अफ्रीकन ग्रासलैंड में रहते थे। ईस्ट अफ्रीकन ग्रासलैंड में Australopithecus रहता था। Australopithecus की क्रेनियल कैपेसिटी 600 सीसी थी। Australopithecus फ्रूट ईटर था, याद रखना, ये फल खाता था, ये फल खाता था Australopithecus. इसको हम एप मैन फॉसिल भी कहते हैं, एप मैन फॉसिल भी कहते हैं। ये आज से 2 मिलियन ईयर्स पहले उत्पन्न हुए थे, 2 मिलियन ईयर्स पहले उत्पन्न हुए थे। Australopithecus में, Australopithecus को हम first man, first man who stood, who stood erect भी कहते हैं। ये Australopithecus पहला था जो बाइपीडल मूवमेंट शुरू किया जिसने, है ना। इसके हाथ पैर की तुलना में छोटे थे, मतलब fore limb shorter than hind limb, इसीलिए इसको हमने क्या माना, ह्यूमन का एंसेस्टर माना, क्योंकि एप में हाथ लंबे होते हैं, पैर छोटे होते हैं। नेक्स्ट आता है prehistoric man. Prehistoric man Homo habilis. Homo habilis, H A B I L I S, Homo habilis. Homo habilis को हम कहते हैं first tool, first tool maker man, first tool maker man, या इसको हम हैंडी मैन भी कहते हैं, हैंडी मैन भी कहा जाता है। इसकी क्रेनियल कैपेसिटी 650 से लेकर 800 सीसी थी और ये आज से लगभग 2 मिलियन ईयर्स पहले इस अर्थ पर आ गए थे। ये Africa की रॉक, Africa में रहते थे। होमो हेबिलिस गुफाओं में रहते थे, केव्स में रहते थे। बाइपीडल मूवमेंट था, लोअर जा हैवी था, bipedal movement, lower jaw heavy, face prognathous, chin नहीं थी इनके फेस में, नोज फ्लैटेंड थी, फोरहेड नहीं था, आईब्रो हैवी थी और थिक थी। होमो हेबिलिस फ्रूट ईटर था, फल खाते थे। ये क्वेश्चन NEET में आता है कि वो कौन से ह्यूमन हैं जो फ्रूट ईटर हैं, तो होमो हेबिलिस और Australopithecus. Next point, Homo erectus. Homo habilis के बाद होमो इरेक्टस आए। होमो इरेक्टस को हम होमो इरेक्टस इरेक्टस भी कहते हैं। ये इसका दूसरा नाम है पीथिकैंथ्रोपस इरेक्टस, पीथिकैंथ्रोपस इरेक्टस। तो होमो इरेक्टस इरेक्टस या पीथिकैंथ्रोपस इरेक्टस। इसके फॉसिल चूंकि जावा से मिले थे इसलिए जावा मैन कहते हैं। फेस कैसा था? प्रोग्नेथस था, मतलब इनमें चिन नहीं थी। इनका लोअर जा हैवी था, लोअर जा हैवी था, जॉ आगे था, नोज पीछे थी, मतलब नॉस्ट्रिल पीछे थे, आंखें धसी हुई थी, फोरहेड नहीं होता था और आईब्रो हैवी होती थी, आईब्रो हैवी थी, चिन एब्सेंट थी। इनकी लंबाई लगभग 170 सेंटीमीटर थी, 170 सेंटीमीटर, और cranial capacity 950 CC. Cranial brain 950 CC था, ठीक है, 950 सीसी था। केव में रहते थे, ये फैमिली बनाकर नहीं रहते थे, ये ग्रुप में रहते थे और प्रे को मारने के लिए, हंटिंग करने के लिए ये स्टोन के, स्टोन को यूज़ करते थे, स्टोन से टूल्स बनाते थे, जिसका यूज़ ये हंटिंग में करते थे और हंटिंग ये ग्रुप में करते थे, हंटिंग ये ग्रुप में करते थे।
इनके हाथ छोटे थे, पैर लंबे थे, लेकिन जब चलते थे तो थोड़ा सा आगे की तरफ को झुके रहते थे। नेक ज़्यादा डेवलप नहीं थी। जावा मैन कैनिबलिज्म था। अरे कैनिबलिज्म किसे कहते हैं? कैनिबलिज्म उसे कहते हैं जो अपनों को ही मार के खा जाते हैं, उसे कहते हैं कैनिबलिज्म। आदमी ने आदमी को मार के खा लिया, कैनिबलिज्म। ये कैनिबलिज्म थे, ग्रुप में रहते थे। इन्होंने आग मतलब फायर का यूज़ करना शुरू कर दिया था। ये आग जलाना जानते थे, लेकिन अपने शरीर को ढकते नहीं थे, कपड़े नहीं पहनते थे। इनके पास स्किन क्लोथ नहीं था। इनके टूल्स बोन्स के या स्टोन के बने होते थे। नेक्स्ट पॉइंट है जावा मैन था ना, अब अगला आएगा कौन सा? Peking man. Peking man, Homo erectus pekinensis, Homo erectus pekinensis, P E K I N E N S I S. Cranial capacity 1050 C C. Face prognathous था। प्रोग्नेथस फेस किसे कहते हैं? जिसमें चिन नहीं है। चिन माने ठोड़ी, ठोड़ी नहीं होती थी इनकी। इनके लिप्स थिक होते थे, होंठ थिक होते थे, माथा नहीं होता था, आईब्रो हैवी होती थी। इनकी लंबाई 1.55 मीटर थी, 1.55 मीटर थी। ग्रुप में रहते थे, आग जलाना जानते थे और हंटिंग शिकार ग्रुप में करते थे, केव्स में रहते थे, ओमनीवोरस थे, लेकिन कैनिबलिज्म थे, लेकिन कैनिबलिज्म थे। कैनिबलिज्म उसे कहते हैं जो अपनों को ही मार के खा जाते हैं, उन्हें कहते हैं कैनिबलिज्म, उन्हें कहते हैं हम कैनिबलिज्म। तो कैनिबलिज्म थी ये। पैकिंग मैन, पैकिंग मैन के बाद होमोसेपियंस की ओरिजिन हुई। तो नेक्स्ट है होमोसेपियंस। होमोसेपियंस किसे कहते हैं? सेपियंस उसे कहते हैं जिनका ब्रेन डेवलप होता है, जिनके, जिनके ब्रेन का सेरेब्रल, सेरिब्रल हेमिस्फीयर पार्ट ज़्यादा डेवलप होता है, उसे हम कहते हैं होमोसेपियंस। अब होमोसेपियंस या मॉडर्न मैन में नीएंडरथल मैन, क्रोमैग्नन मैन और फिर आता है Homo sapiens sapiens. Neanderthal man Neanderthal man. Neanderthal man के fossils जर्मनी की निएंडरथल वैली से मिले थे, जर्मनी की निएंडरथल वैली से मिले थे। इनकी लंबाई 170 सेंटीमीटर थी, 170 सेंटीमीटर इनकी लंबाई थी। क्रेनियल कैपेसिटी मतलब ब्रेन, क्रेनियल कैपेसिटी 1450 सीसी मतलब 1450 सीसी, 1450 सीसी थी। फोरहेड डेवलप हो गया, माथा डेवलप हो गया था, नाक उभरी भी हो गई, आंखें सामने की तरफ आ गईं, आईब्रो हल्की हो गई, चिन डेवलप हो गया। फेस कैसा हो गया? आर्थोग्नेथस। अगर फेस आर्थोग्नेथस है तो चिन भी डेवलप होनी शुरू हो गई, मतलब इनमें चिन बननी शुरू हुई थी, ज़्यादा डेवलप नहीं थी, हाँ, चिन की शुरुआत हो गई थी। लिप्स थिन हो गए और बाहर की तरफ आ गए। अपर लिप में फ्रो बन गई, नोज़ प्रोट्रूटेड हो गई, नेक डेवलप हो गई, लंबर कर्व डेवलप हो गया, सैक्रल कर्व डेवलप हुआ, इनमें थोरेसिक कर्व डेवलप हुआ। ये केव्स में रहते थे लेकिन स्किन क्लोथ से है ना अपनी बॉडी को ढकते थे। ओमनीवोरस थे लेकिन कैनिबलिज्म थे, ओमनीवोरस थे लेकिन कैनिबलिज्म थे। ये ट्रेडिशन अपनाते थे, डेड बॉडीज़ को ज़मीन के अंदर दबा दिया करते थे, डेड बॉडीज़ को ज़मीन के अंदर दबा दिया करते थे। ठीक है, ये विश्वास करते थे कि immortality of soul, immortality, I double M O R T A L I T Y, immortality of soul, S O U L, ये सोल पर है ना इनका विश्वास था कि सोल क्या है, इमोर्टल है। डेड बॉडीज़ को ज़मीन के अंदर दबा दिया करते थे, ग्रुप में रहते थे और कहाँ रहते थे? केव्स में रहते थे। नेक्स्ट पॉइंट है, हाँ, इनके हाथ छोटे थे, पैर लंबे थे और थंब और फिंगर के बीच में 90 डिग्री का एंगल बन गया था। ब्रेन में memory centre, language centre develop हो गए थे, लैंग्वेज सेंटर आ गया था, यहाँ से डेवलप होने लगा था, प्लानिंग सेंटर डेवलप होने लगा था, रीजनिंग सेंटर डेवलप होने लगा था।
नेक्स्ट है क्रोमैग्नन मैन। क्रोमैग्नन मैन जिसे हम कहते हैं Homo sapiens fossilis. Homo sapiens fossilis. Neanderthal को हमने क्या कहा था? Homo sapiens neanderthalensis. Neanderthal man को कहते हैं होमोसेपियंस नीएंडरथलेंसिस और क्रोमैग्नन कहते हैं Homo sapiens fossilis. Homo sapiens fossilis. Homo sapiens fossilis आज से लगभग कोई फिफ्टी थाउजेंड ईयर्स पहले इवॉल्व हुए थे और लगभग दस हज़ार साल पहले ये एक्सटिंक्ट हो गए। क्रोमैग्नन मैन फ्रांस की, क्रोमैग्नन मैन का फॉसिल, क्रोमैग्नन मैन का फॉसिल्स फ्रांस की क्रोमैग्नन रॉक से मिला था। फ्रांस की क्रोमैग्नन रॉक से मिला था। इनका फेस आर्थोग्नेथस होता है, चिन डेवलप हो गई, लिप्स है ना, लिप्स थिन हो गए, अपर लिप डेवलप हो गया, नोज उभरी भी हो गई, आईब्रो है ना, आईब्रो हल्की थी, ठीक है, और लोअर जा इनका हल्का हो गया, लोअर जा इनका हल्का हो गया, ठीक है। क्रोमैग्नन मैन फेस आर्थोग्नेथस हो गया था। इनकी लंबाई 180 सेंटीमीटर, लगभग 6 फीट के थे। क्रेनियल, क्रेनियल कैपेसिटी 1650 सीसी थी, 1650 सीसी। क्रेनियल कैपेसिटी 1650 सीसी थी। फोरहेड डेवलप हो गया था, नोज़ उभरी हुई थी, मतलब प्रोट्रूडेड नोज़ थी, चिन डेवलप हो गई, इसी को कहते हैं कि फेस आर्थोग्नेथस हो गया। ब्रेन में, ब्रेन में स्पीच सेंटर डेवलप हुआ, लैंग्वेज सेंटर डेवलप हुए, planning, reasoning, memory centre develop हो गए। इमोशंस को अच्छी तरीके से शो करने लगे, मतलब इमोशनल सेंटर वेल डेवलप्ड हो गया। क्रोमैग्नन मैन, क्रोमैग्नन मैन ओमनीवोरस है। ये अपनी बॉडी को, क्रोमैग्नन मैन ओमनीवोरस हैं, लेकिन कैनेबलिज्म के भी निश-, के भी एविडेंसेस मिली हैं कि ये कैनेबलिज्म भी थे। बॉडी को स्किन क्लोथ से ढकते थे, फैमिली बनाकर रहते थे, सिविलाइज्ड हो गए थे, केव्स में या टेम्परी हट बनाते थे। इनके हाथ छोटे थे, पैर लंबे थे, ट्रेडिशंस को मानते थे। ह्यूमन, ह्यूमन का evolution ना Africa में हुआ आइस एज में। आइस एज में ह्यूमन का evolution Africa में हुआ। आज से 18,000 साल पहले केव पेंटिंग शुरू करी। 18,000 साल पहले आज से केव पेंटिंग शुरू करी, मतलब दीवारों को रंगते थे ये, गुफाओं को रंगते थे, सॉरी गुफाओं को रंगते थे। और 10,000 साल पहले एग्रीकल्चर शुरू किया उन्होंने। 10,000 साल पहले एग्रीकल्चर शुरू किया। इंडिया में भी मध्य प्रदेश में रेजन डिस्ट्रिक्ट में भीम बेटका रॉक्स में, भीम बेटका रॉक में है ना, इनके, इनकी एविडेंसेस मिली हैं, केव पेंटिंग्स मिली हैं। इंडिया में, इंडिया के मध्य प्रदेश में रेजन डिस्ट्रिक्ट में भीम बेटका, भीम बेटका रॉक्स में केव पेंटिंग्स मिली हैं। होमोसेपियंस से फिर आगे चलकर रेसेस हुई, जिनमें से एक है Caucasoid race, C A U C A S O I D, और दूसरी रेस है Negroid, N E G R N E G R O I D. तीसरी है Mongoloid, Mongol, M O N G O L O I D, Mongoloid, Mongoloid, हम लोग मंगोलियन हैं। और Australoid, A U S T R A L O I D. देखिए, Homo erectus is the direct ancestor of Homo sapiens. Homo erectus is the direct ancestor of Homo sapiens. Cro-Magnon man is the direct ancestor of modern man. सुनिए फिर से एक बार, Homo erectus is the direct ancestor of Homo sapiens. Okay, Cro-Magnon man is the direct ancestor of modern man. Modern man, Homo sapiens sapiens. आप होमो सेपियंस सेपियंस हैं, हम लोग क्या है? होमो सेपियंस सेपियंस हैं। होमो सेपियंस की ओरिजिन कहाँ हुई? Africa में हुई थी। Homo sapiens arose in Africa and moved continents and develop into different races, Caucasoid, Negroids, Mongoloids और एस्ट्रोलॉइड्स।
एक लाइन याद कर लीजिएगा, evolution of modern man, evolution of modern man, evolution of modern man, evolution of modern man is the most interesting, is the most interesting and appears to parallel evolution, and appears to parallel evolution of human brain and language. फिर सुनिए, evolution of modern man is the most interesting and appears to parallel evolution of human brain and language, and language. Dear students, ये टॉपिक यहाँ कंप्लीट होता है। Australopithecus से हमने शुरुआत करी और होमो सेपियंस सेपियंस पे आ गए। ये ध्यान रखना कि Dryopithecus और Ramapithecus में Dryopithecus and Dryopithecus ape like था, Ramapithecus ह्यूमन लाइक था, Ramapithecus ह्यूमन लाइक था। फ्रूट ईटर जो फल खाते थे वो होमो हेबिलिस और Australopithecus. होमो इरेक्टस ने, जावा मैन ने सबसे पहले फायर का यूज़ किया था। नियंट्रल मैन की क्रैनियल कैपेसिटी 1450 सीसी थी। ये फैमिली, ये केव्स में या हट बना कर रहते थे, फैमिली बनाते थे। क्रोमैग्नन मैन की क्रैनियल कैपेसिटी 1650 सीसी थी, 1650 सीसी थी, जबकि मॉडर्न मैन होमो सेपियंस सेपियंस की क्रैनियल कैपेसिटी 1450 सीसी है, 1450 सीसी है। ये ध्यान रखना स्टूडेंट्स कि नियंट्रल क्रोमैग्नन होमो सेपियंस का फेस आर्थोग्नेथस है। Australopithecus और होमो इरेक्टस जावा मैन और होमो इरेक्टस पेकिनेंसिस पेकिंग मैन, होमो हेबिलिस का फेस प्रोग्नेथस है, उनका फेस प्रोग्नेथस है। डियर स्कॉलर्स, ये टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट होता है। Thank you, wish you all the best.